jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand के लिए अच्छी खबर, नए संक्रमित से डबल हुए स्वस्थ एक्टिव केस अट्ठाईस हजार पाँच सौ नवासी। Jharkhand में कोरोना के पच्चीस सौ चौदह नए केस मिले हैं, जो Ranchi से आठ सौ उनतीस, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ बयालीस, हजारीबाग तीस, बोकारो पैंसठ, धनबाद एक सौ पैंतीस, रामगढ़ तैंतालीस, पश्चिमी सिंहभूम पचपन, कोडरमा छब्बीस, पलामू अड़तालीस, देवघर एक सौ चौदह, गुमला सड़सठ, गिरिडीह से चौबीस, खूंटी बहत्तर, लातेहार सोलह, सिमडेगा अट्ठाईस, सरायकेला खरसावां अट्ठाईस, गढ़वा पच्चीस, लोहरदगा छब्बीस, चतरा पचहत्तर, गोड्डा छियालीस, जामताड़ा सत्रह, dumka से एक सौ पैंतालीस, साहिबगंज पचास और पाकुड़ से आठ मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में अड़तीस सौ अंठानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं, वहीं चार मरीज की मौत भी हुई है। एक्टिव केस अट्ठाईस हजार पाँच सौ नवासी है। Jharkhand के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। Ranchi ग्यारह हजार चार सौ दस, पूर्वी सिंहभूम बासठ सौ तैंतालीस, हजारीबाग उन्नीस सौ दो, बोकारो सात सौ इकसठ, धनबाद चार सौ पचासी, रामगढ़ आठ सौ सोलह, पश्चिमी सिंहभूम पाँच सौ नब्बे, कोडरमा चार सौ तीन, पलामू नौ सौ इक्कीस, देवघर छः सौ सोलह, गुमला तीन सौ छियालीस, गिरिडीह एक सौ बाईस, खूंटी चार सौ अठहत्तर, लातेहार दो सौ दस, सिमडेगा एक सौ इकसठ, सरायकेला खरसावां पाँच सौ अट्ठाईस, गढ़वा तीन सौ चौदह, लोहरदगा तीन सौ तैंतीस, चतरा सात सौ छत्तीस, गोड्डा पाँच सौ चौंतीस, जामताड़ा एक सौ सतासी, dumka पाँच सौ आठ, साहिबगंज एक सौ चौहत्तर, पाकुड़ से एक सौ अठहत्तर मरीज एक्टिव हैं। पारा शिक्षकों को मिलेगी सौगात, आज सीएम Hemant लेंगे फैसला। Jharkhand के पारा शिक्षकों को सरकार बड़ी सौगात देने जा रही है। बता दें राज्य के चौंसठ हजार शिक्षकों को ईपीएफ का लाभ दिया जाएगा। इसमें शिक्षकों के मानदेय से छह प्रतिशत राशि काटेगी और बाकी छह प्रतिशत की राशि राज्य सरकार देगी। बता दें स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसके लिए प्रस्ताव को तैयार कर लिया है। अब जल्द ही मुख्यमंत्री hemant Soren इस पर अंतिम फैसला लेंगे। मिली जानकारी के मुताबिक सोरेन सरकार बुधवार को पारा शिक्षकों को सेवा शर्त नियमावली के प्रस्ताव के साथ मंजूरी दे सकती है। वहीं कहा जा रहा है कि अगर सहमति नहीं मिली तो बजट सत्र में इसके प्रावधान किए जाएंगे और पारा शिक्षकों को इसका लाभ दिया जाएगा। बता दें कि ईपीएफ की सरकार मद की ओर से दी जाने वाली राशि मानदेय बढ़ोतरी के अतिरिक्त होगी। Jharkhand में कोरोना से तीन माह की बच्ची की मौत। रिम्स में इलाजरत तीन माह की बच्ची की ब्रेन फीवर और कोरोना से मौत हो गई। बता दें बच्ची नामकुम की रहने वाली थी, जिसे उनके माता-पिता ने 22 दिन पहले रिम्स के पीडियाट्रिक सर्जरी वार्ड में भर्ती कराया था। उनका इलाज कर रहे डॉक्टर अमर वर्मा ने बताया कि बच्ची को पहले ब्रेन फीवर की शिकायत थी, जिसके बाद कोविड जांच में वो पॉजिटिव पाई गई थी। बता दें बच्ची छोटी थी, इसलिए उसे पीडियाट्रिक सर्जरी वार्ड के सी पैप में रखा गया था, लेकिन बुधवार की सुबह बच्ची ने दम तोड़ दिया।
Jharkhand में शीतलहर जारी। उत्तर भारत से आए पश्चिमी विक्षोभ का असर खत्म होते ही ठंड फिर असर दिखाने लगा है। बता दें, पूरा राज्य शीतलहर की चपेट में है। राज्य में मौसम शुष्क है। सुबह में घना कोहरा तथा धुंध रहता है। मौसम साफ होने के बाद हवा की गति तेज हो जाती है, जिससे ठंडी हवा चल रही है। बता दें, राज्य के सभी जिलों का न्यूनतम तापमान पिछले दो दिनों में 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाएगा। वहीं धूप तेज रहने के बावजूद हवा में कनकनी है। कई जिलों का न्यूनतम तापमान सामान्य से 6 डिग्री सेल्सियस तक नीचे चला गया है। मंगलवार को राज्य में सबसे कम तापमान बोकारो का रहा। बता दें, वहां का न्यूनतम तापमान 6.2 डिग्री सेल्सियस रहा है। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा पर निर्णय जल्द। जैक के नए अध्यक्ष डॉक्टर अनिल महतो ने कहा कि समय पर परीक्षा और रिजल्ट जारी करना उनकी प्राथमिकता होगी। वर्ष 2022 की मैट्रिक और इंटर की परीक्षा पर भी जल्द ही निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि योगदान देने के साथ ही वह परीक्षा से संबंधित कार्यों की पूरी जानकारी लेंगे और इस संबंध में जल्द ही निर्णय लिया जाएगा। जो परीक्षा नहीं हो सकी है उसे भी जल्द से जल्द कराया जाएगा। बता दें, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को देखते हुए शिक्षा विभाग ने वर्ष 2022 की कक्षा नौ व ग्यारहवीं और मैट्रिक इंटर की परीक्षा दो टर्म में लेने की बात कही थी। इसके तहत मैट्रिक इंटर के प्रथम चरण की परीक्षा दिसंबर और कक्षा नौवीं ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा जनवरी में होनी थी। टेरर फंडिंग केस में एनआईए ने महेश अग्रवाल को किया गिरफ्तार। चतरा की मगध और अम्रपाली कोल परियोजना से टीपीसी उग्रवादियों को टेरर फंडिंग करने के मामले में एनआईए ने मंगलवार को आधुनिक कारपोरेशन लिमिटेड के एमडी महेश अग्रवाल को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, एनआईए की टीम ने उन्हें कोलकाता स्थित उनके आवास से पकड़ा है। हालांकि अभी एनआईए के अधिकारियों ने इनकी गिरफ्तारी की पुष्टि आधिकारिक रूप से नहीं की है। समग्र शिक्षा अभियान में अब पहले काम फिर भुगतान का फॉर्मूला। भारत सरकार ने समग्र शिक्षा अभियान के तहत दी जाने वाली राशि के आवंटन और खर्च की प्रक्रिया में बदलाव किया है। बता दें, इसके तहत पहले स्कूलों में काम होगा और इसके बाद बिल पास होने पर राशि का भुगतान होगा। इस फार्मूला के तहत हेडमास्टर साहब को पहले सामान खरीदना होगा या निर्माण कार्य कराना होगा, उसके बाद उनका बिल पास होगा, फिर तब जाकर राशि का भुगतान किया जाएगा। Jharkhand में घट रहा कोरोना का संक्रमण। Jharkhand में कोरोना की तीसरी लहर में ओमिक्रॉन की पुष्टि के बाद अब जो आंकड़े आ रहे हैं उससे इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि यहाँ तीसरी लहर अब ढलान पर है। आंकड़ों के हिसाब से पीक संभवतः गुजर गया है। हालांकि विशेषज्ञ बता रहे हैं कि स्थिति पूरी तरह साफ होने में एक और सप्ताह लगेगा। स्वस्थ होने वालों का ग्राफ अचानक बढ़ने और नए संक्रमित की तुलना में ठीक होने वाले की संख्या दोगुनी होने में बेहतर संकेत माना जा रहा है।
गुमला और चैनपुर में बनेगा सौर ऊर्जा से चालित मिनी कोल्ड स्टोरेज। गुमला जिला के सदर प्रखंड गुमला एवं चैनपुर प्रखंड के सब्जी उत्पादक किसानों के लिए एक एक सौर ऊर्जा चालित मिनी कोल्ड स्टोरेज बनाने की योजना है। बता दें, यह योजना Jharkhand सरकार की है। सौर ऊर्जा चालित मिनी कोल्ड स्टोरेज बनाने के लिए कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग Jharkhand सरकार द्वारा जिला सहकारिता विभाग गुमला से प्रस्ताव बनाकर मांगा गया था, जिसके आलोक में विभाग ने सदर प्रखंड गुमला के गुमला लैब्स पैक्स परिसर एवं चैनपुर प्रखंड के रामपुर लैब्स पैक्स परिसर में पाँच पाँच मीट्रिक टन क्षमता वाले सौर ऊर्जा चालित मिनी कोल्ड स्टोरेज निर्माण के लिए लगभग बयालीस लाख रुपए का प्रस्ताव बनाया है। भाकपा माओवादियों के खिलाफ बड़ी कामयाबी, सरायकेला में पंद्रह आईडी बरामद। आतंकियों की दिल्ली के गाजीपुर मंडी को दहलाने की कोशिश नाकाम हो गई है। बता दें, कुछ इसी प्रकार की तैयारी नक्सलियों की Jharkhand में भी थी, जिसे पुलिस ने नाकाम कर दिया। दरअसल भाकपा माओवादी के खिलाफ पुलिस के सर्च अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में सरायकेला के पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली कि भाकपा माओवादी जिले के कुचाई इलाके में जगह जगह पर आईडी लगा रहे हैं, जिसके बाद पुलिस ने मामले पर तुरंत एक्शन लेते हुए सीआरपीएफ एक बटालियन के साथ छापेमारी टीम का गठन किया, जिसमें बीडीडीएस टीम के पदाधिकारी के साथ साथ कई जवान भी शामिल हुए। सर्च अभियान के दौरान काडे रांगो पहाड़ी के तरफ जैसे ही जवान आगे बढ़े तो करीब डेढ़ किलोमीटर की दूरी पश्चिम दिशा में पंद्रह आईडी बरामद हुए। खूंटी में कोरोना संक्रमित की मौत, नहीं कराया था वैक्सीनेशन। वैश्विक महामारी घोषित कोरोना वायरस संक्रमण के इस लहर में जिले में पहली मृत्यु हुई है। बता दें, खूंटी जिले के तोरपा स्थित रेफरल अस्पताल में मंगलवार की रात इक्यावन वर्षीय कोरोना संक्रमित व्यक्ति की इलाज के दौरान मृत्यु हो गई। सुबह दस बजे तक मृतक का शव अस्पताल में ही था। बता दें, अस्पताल प्रबंधन की ओर से शव को ले जाने को लेकर किसी प्रकार की कार्रवाई शुरू नहीं की गई थी। Jharkhand केंद्रीय विश्वविद्यालय के डॉक्टर अमृत कुमार विद्यावारिधि सारस्वत सम्मान से सम्मानित। Jharkhand केंद्रीय विश्वविद्यालय में बतौर सहायक आचार्य कार्यरत डॉक्टर अमृत कुमार को गोरक्ष शक्तिधाम सेवार्थ फाउंडेशन की ओर से विद्यावारिधि सारस्वत सम्मान से सम्मानित किया गया। बता दें, यह सम्मान उन्हें हिंदी साहित्य क्षेत्र में किए गए उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया गया है। डॉक्टर अमृत कुमार हिंदी को सम्मान दिलाने के लिए लगातार प्रयासरत हैं। टीकाकरण अभियान में रामगढ़ सदर प्रखंड अस्पताल को गोल्ड। कोविड टीकाकरण महाअभियान को बढ़ावा देने के लिए Jharkhand स्वास्थ्य विभाग के राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन द्वारा चलाए जा रहे महाअभियान के दूसरे सप्ताह में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए रामगढ़ सदर प्रखंड अस्पताल ने प्रथम स्थान प्राप्त कर गोल्ड हासिल किया है। बता दें, 107 प्रतिशत से अधिक टीकाकरण के लक्ष्य को पार कर अस्पताल ने यह उपलब्धि हासिल की है।
हजारीबाग के सात हजार महिला कृषकों का समूह नब्बे लाख का डिजिटल पेमेंट कर देश में बना नंबर वन। हजारीबाग जिले के उग्रवाद प्रभावित चुरचू की सात हजार महिला किसानों के समूह की सफलता की कहानी देश के लिए उदाहरण बन गई है। बता दें, स्वयं केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चुरचू नारी ऊर्जा फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी की सफलता की कहानी सुनी। बता दें, मौका था लघु किसान कृषि व्यापार मंडल के स्थापना दिवस का, जिसमें देश भर के कृषि विशेषज्ञ, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, मंत्रालय ने अधिकारी और केंद्रीय कृषि मौजूद थे। बता दें, कृषि पोर्टल ई नाम के माध्यम से बानवे लाख रुपए का डिजिटल पेमेंट कर देश में लघु श्रेणी में नंबर एक बनी चुरचू नारी ऊर्जा की निदेशक लालमुनि मरांडी ने जब एक एक महिलाओं के जोड़ने की कहानी बताई तो कृषि मंत्री भी इसे सराहे बिना नहीं रह सके। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.